Hello friend, welcome to my second channel. इस चैनल पर मैं लेके आया हूं आपके लिए Green Olympiad की ये वीडियो, जिसे आप यूज़ कर सकते हो Green Olympiad की प्रिपरेशन के लिए। इसके अंदर आपको क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना है और कमेंट करके बताना है कि आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन जैसे आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है ऑर्गेनिक फार्मिंग डैश। अब डैश की जगह आपको फिल करना है कि ऑर्गेनिक फार्मिंग होती क्या है, यानी इसकी मीनिंग या डेफिनेशन के बारे में आपको बताना है। जैसे ऑप्शन ए आप देख रहे हैं, इसके अंदर आपको बोला जा रहा है कि organic farming is another name for regular farming, यानी कि रेगुलर फार्मिंग जो होता है उसका एक और नाम बताया जा रहा है, इसे हम ऑर्गेनिक फार्मिंग बोल देते हैं। ऑप्शन बी में आपको बताया जा रहा है यूजेस केमिकल पेस्टिसाइड, यानी इस फार्मिंग के अंदर केमिकल पेस्टिसाइड को यूज किया जाता है, ऐसा ऑप्शन बी में आपको बताया जा रहा है। ऑप्शन सी में बताया जा रहा है कि और कि organic farming uses biological pest control and crop rotation, यानी कि इसके अंदर जो बायोलॉजिकल पेस्ट वगैरह उसे यूज किया जाता है और खासतौर पर यह ध्यान रखा जाता है जो क्रॉप वगैरह होता है उसको रोटेट किया जाता है, यानी कि पूरे साल में सेम क्रॉप को ग्रो करने की जगह यहाँ मल्टीपल टाइप ऑफ क्रॉप को यूज किया जाता है, डिपेंड करता है उसके सीजन के अकॉर्डिंग। और डी में आपको बोला जा रहा है यूजेस केमिकल फीड एडिटिव्स, यानी कि इसके अंदर केमिकल चीजों को यूज करके फार्मिंग की जाती है, ऐसा आप समझ सकते हैं। तो ये चार ऑप्शंस आपको दे दिए गए, चारों ऑप्शन में से करेक्ट आंसर क्या है ये आपको बताना है। देखिए ऑर्गेनिक टर्म का ही मतलब ये होता है कि ऑर्गेनिक चीजों को यूज करना, यानी कि बायोलॉजिकल पेस्ट, जैसे यहाँ पे ऑप्शन सी में आपको दे रखा है, इसके बारे में जो बताया जा रहा है ये आंसर इसका बिल्कुल करेक्ट है। और इसमें जो क्रॉप वगैरह होता है इसे हम रोटेट करके, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट क्रॉप को यूज करते हैं ताकि जो सॉइल की जो फर्टिलिटी वगैरह है इसे भी प्रॉपर मेंटेन किया जा सके। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है आप ऑप्शन सी पे टिक लगा सकते हैं। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है a field is poached prior to the sowing of seeds as it allow, कि जब भी कभी हम लोग खेत में खेती वगैरह करते हैं और जब हम खेत को जुताई करते हैं, एक तरह से पॉस्ट करते हैं और उसमें सीड्स वगैरह को जब हम डालते हैं, बुआई करते हैं, तो वो किस चीज़ को अलाउ करता है, इसके बारे में क्वेश्चन पूछा जा रहा है। जैसे यहाँ पे आपको चार ऑप्शंस दे दिए गए हैं। फर्स्ट ऑप्शन में बोला जा रहा है कि इस, इसे करने से मैं एक फायदा कह लीजिए, इसका एक बेनिफिट ये होता है जो भी प्लांट्स वगैरह होते हैं उसके जो रूट्स होते हैं वो पेनिट्रेट प्रॉपर तरीके से डीपली हो पाते हैं सोइल के अंदर जा करके, ऐसा ऑप्शन ए में बोला जा रहा है। ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है कि वेंटिलेशन प्रॉपर तरीके से हो पाता है। और सी ऑप्शन में बोला जा रहा है कि ग्रोथ ऑफ जो सोइल बैक्टीरिया है ये प्रॉपर तरीके से हो पाता है। और फोर्थ ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है कि हम जब भी हम पोस्ट करते हैं, सोइंग करते हैं सीड्स को अलाउ, मतलब एक तरह से सीड को डालने से पहले, तो इसका एक बेनिफिट ये होता है कि जो तीनों ऑप्शंस आपको दे रखे हैं कि इसके जो प्लांट्स के रूट होते हैं वो अच्छे से पेनेट्रेट भी हो पाते हैं सोइल के अंदर डीपली जा करके, और वेंटिलेशन का भी अच्छा एक अरेंजमेंट हो पाता है। और जैसे सी ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है कि जो बैक्टीरिया और सोइल बैक्टीरिया होता है वो अच्छे से ग्रो कर पाते हैं, यानी कि सारे के सारे जो ऑप्शंस आपको दे रखे हैं ऑल the above, ये सारे ऑप्शंस करेक्ट है, ऐसा ऑप्शन डी में बोला जा रहा है। एक बार क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लीजिए। इस क्वेश्चन के अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो यहाँ जो आपको ऑप्शन डी दे रखा है, यानी कि फर्स्ट सेकंड थर्ड, यानी ए बी सी जो ऑप्शंस दे रखे ये सारे ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। यानी कि जब भी हम लोग खेत वगैरह में जुताई वगैरह करते हैं और बुआई वगैरह करते हैं, इसका एक बेनिफिट ये होता है जो सीड वगैरह होता है अच्छे से पेनिट्रेट हो पाता है, उसमें वेंटिलेशन वगैरह भी प्रॉपर तरीके से मिल पाता है, और जो सोइल के अंदर जो बैक्टीरिया होते हैं जो कि प्लांट को ग्रो करने में हेल्प करते हैं वो भी अच्छे से ग्रो कर पाते हैं। तो आप ये कह सकते हो उस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि growing vegetable vegetables, flower, fruits and decorative plants for commercial use is known as. देखिए कई तरह की फार्मिंग होती है, इस फार्मिंग में आपसे पूछा जा रहा है एक ऐसा फार्मिंग जिसके अंदर जो वेजिटेबल ग्रो किया जाता है, फ्लावर ग्रो किया जाता है, फ्रूट्स वगैरह ग्रो किया जाता है और खासतौर पे जो डेकोरेटिव प्लांट्स वगैरह होता है उसे ग्रो किया जाता है। तो इसे जो कमर्शियल यूज के लिए जो ये फार्मिंग की जा रही है इसे बोला क्या जाता है, ये क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए में आपको बोला जाए विटीकल्चर बोल देते हैं, ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है इसे हॉर्टिकल्चर बोलते हैं, ऑप्शन सी में आपको बोला जाता है इसे सेरिकल्चर बोल देते हैं और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है इसे पीसी कल्चर बोल देते हैं। तो ये चार ऑप्शन आपको दे रखे, इन चारों ऑप्शन में से करेक्ट आंसर क्या है ये आपको बताना है। देखिए जब कमर्शियल यूज के लिए इन सारी चीजों को एक तरह से खेती की जाती है, फार्मिंग की जाती है, तो इसे हॉर्टिकल्चर बोलते हैं। तो यहाँ पे जो ऑप्शन बी आपको दे रखा है ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी आप यहाँ पे बी पे इसे टिक लगा सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है a new town design to have the least impact on the environment is called. देखिए एक ऐसा टाउन डिजाइन किया जा रहा है जो कि इन्वायरमेंट के ऊपर ज्यादा इंपैक्ट ना डाले, ठीक है। तो इस टाइप के जो टाउन है उसे हम बोलेंगे क्या, क्या ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, जो कि इन्वायरमेंट के ऊपर कोई खास नुकसान नहीं करता, उसके खास इंपैक्ट नहीं पड़ना चाहिए, ठीक है। इस टाइप के टाउन के बारे में क्वेश्चन पूछा जा रहा है। फर्स्ट ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है इसे हम डाउन टाउन बोलेंगे, ऑप्शन बी में आपको बोला जैसे एग्रो टाउन बोलेंगे, ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है ऐसे टाउन को हम इको टाउन बोलेंगे और ऑप्शन डी में आपको बोला जैसे नन ऑफ द अबव, यानी इनमें से कुछ भी नहीं बोलेंगे। यानी ऑप्शन ए, बी और सी तीनों ऑप्शन ये आपको गलत दे रखे हैं। आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है ये आपको चूज करना है। देखिए इस क्वेश्चन की करेक्ट आंसर की बात करें जो कि इन्वायरमेंट से रिलेटेड एक टाउन क्रिएट कर रहे हैं और इन्वायरमेंट के ऊपर कोई इसका इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, कोई खराब इंपैक्ट, तो आप कह सकते हो इस टाइप के टाउन को हम बोलेंगे इको टाउन। तो आपके पास जो सी ऑप्शन दे रखा है ये सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि identify the world's first truly fenced urban eco sanctuary with extraordinary 500 years years vision to restore the forest area and fresh water ecosystem in Wellington Valley. This novel conservation project deal with the reintroduction of species and habitat protection activity. अब देखिए इस क्वेश्चन में बेसिकली आपसे पूछा जा रहा है एक, एक ऐसा टाइप का एक प्रोग्राम कह सकते हो जहां पे 500 ईयर का विजन रख करके ये ध्यान में रखते हुए वर्ल्ड की ऐसे fully fenced urban eco sanctuary create की जा रही है, जिसके अंदर ये ध्यान में रखा जा रहा है कि यहाँ पे फॉरेस्ट भी होगा और फॉरेस्ट के साथ साथ यहाँ पे फ्रेश वाटर सिस्टम भी होगा और किस जगह पे हो रहा है ये भी आपको बताया जा रहा है। इसे वेलिंगटन वैली के नाम से जगह है, वहां पर ये चीजें की जा रही है। तो यहाँ पे जो री इंट्रोडक्शन हो रहा है, एक तरह से प्रोजेक्ट लाया जा रहा है, ये कहाँ लाया जा रहा है उस जगह के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। जैसे ऑप्शन ए में बोला जा रहा है जीलैंडिया में ये प्रोग्राम हो रहा है, सेकंड आपसे ऑप्शन में बोला जा रहा है इसे सेलेडोनिया में ये प्रोग्राम या एक्टिविटी लाई गई है, और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है कि मैसेडोनिया में ये प्रोग्राम लाई गई है, और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है इसे मेसोपोटामिया में ये प्रोग्राम लाया गया है। तो यानी कि इस टाइप की जो एक्टिविटी है, प्रोग्राम कहाँ पे लॉन्च किया गया, कहाँ लाया गया, उसके बारे में क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो ये चार ऑप्शन आपको दे दिए गए हैं, इन चारों ऑप्शन में से आपको करेक्ट आंसर चूज कर लेना है। देखिए इस क्वेश्चन की अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो जैसे यहाँ पे ना आपको सिटी के बारे में ऑलरेडी मेंशन किया गया था कि वेलिंगटन सिटी, तो वेलिंगटन जो है न्यूजीलैंड के अंदर है। तो आप यहाँ पे इजिली इस क्वेश्चन को आइडेंटिफाई कर सकते हो इसके आंसर को कि जीलैंडिया जो आपको दे रखा है ऑप्शन ए में, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब आप लोग कमेंट करके बताइए कि आपने कितने क्वेश्चंस के आंसर बिल्कुल सही अटेम्प्ट किए हैं। कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हो या आपकी कोई क्वेरी है green olympiad से रिलेटेड, तो आप नीचे कमेंट में लिख करके पूछ सकते हो। इसके साथ साथ आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, जहां आप मैसेज करके डायरेक्टली अपने डाउट्स वगैरह या क्वेरीज वगैरह पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई जरूर करूंगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि ऐसी और वीडियो मैं आपके लिए चैनल पर ला सकूंगा, और channel friends at the rate preparation को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ के साथ MrKrishnaShah इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करिए ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो इसकी नोटिफिकेशन आपके पास आ सके। अगर आप केंद्रीय विद्यालय के स्टूडेंट हैं तो आप मेरा टेलीग्राम पे एक ग्रुप है, उसे जरूर ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप WhatsApp पे मुझ पर कनेक्ट होना चाहते हैं तो उसका लिंक भी नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां पे भी क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं, मुझे फॉलो कर सकते हैं WhatsApp के ऊपर। ठीक है, तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही है। Thanks for watching, bye bye.